राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। भगवान से दुआ भी करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी और संपन्न रहें। VP cow lover चैनल का आप सभी लोगों के चरणों में नमस्कार। तो आज का टॉपिक है मेरे प्यारे देशवासियों, त्वचादार गांठ रोग। बहुत परेशान है जनता, आप सभी लोग बहुत परेशान हैं, हम भी परेशान हैं। ये एक ऐसी जटिल समस्या आ गई है जिसका कोई भी अभी तक सॉल्यूशन नहीं हो पाया, लेकिन फिर भी हम समाधान लेकर आए हुए हैं। एंटीडोज अभी तक तैयार नहीं हुआ, जिसको हम कहते हैं लंपी त्वचादार गांठ रोग। अब इसमें क्या है, त्वचादार गांठ रोग है क्या चीज़, ये पहले समझो। lumpy skin disease गांठ रोग है, इसे त्वचा रोग वायरस भी कहा जाता है, शॉर्ट में इसे एल एस डी भी कहा जाता है। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार माने तो कम से कम पचास हज़ार से अधिक गायों की मौत हो चुकी है, ये सरकारी डाटा कह रहा है, लेकिन लाखों की संख्या में गायों की मौत हो चुकी है। लंपी का अभी तक कोई भी एंटीडोज तैयार नहीं हुआ है। यह रोग कैप्रीपॉक्स वायरस से फैलता है। अब कैप्रीपॉक्स वायरस कैसे फैलता है? जिस प्रकार से किलनी टिक्स एक गाय के शरीर में हैं तो वो ज़मीन पर गिर जाएंगे, गिर करके वही किलनी दूसरे पशु के शरीर में पहुंच जाएंगे। इनके द्वारा लंपी जो त्वचा वाला रोग है वो फैलता है। फिर मच्छर हैं, किसी जानवर को मच्छर काट लिया, वही मच्छर ने दूसरे पशु को भी काट लिया, उसे भी प्रॉब्लम हो गई है। मक्खी है, ये भी काट लेती हैं, इनके द्वारा भी फैल जाता है। अब ये एक वायरस होता है कैप्रीपॉक्स, वो मैं बता ही चुका हूँ। अब इनके लक्षण क्या क्या वो समझ लीजिए आप। लक्षण हैं, सबसे पहले तो पशु को, गाय भैंस को बुखार आएगा। नंबर दो पर उसका वजन कम होगा। नंबर तीन पर गाय भैंस की आंखों से आंसू निकलेंगे। नंबर चार पर मुंह से लार टपकेगी। और आगे चलते हैं तो शरीर पर बड़े-बड़े फफोले पड़ जाएंगे। जिस प्रकार से हमारे शरीर पर पित्ती निकलती है, उसी प्रकार से जानवर के, गायों के पूरे शरीर पर इतने बड़े-बड़े फफोले पड़ जाते हैं।
आगे और देखते हैं तो दूध का कम होना मुख्य रीजन है, मुख्य लक्षण है, वो आपको बता दूं। जानवर की भूख बिल्कुल कम हो जाती है, चारा बहुत कम खाता है। अब जो फफोले पड़ जाते हैं वही फफोले आगे चल कर के पक जाते हैं। पकने के बाद में उनमें पस निकलने लगता है। जैसे ही उस लिक्विड पे जो निकलता है गाय के शरीर से, उस पर मक्खी बैठेगी, मच्छर बैठेगा, वही दूसरी गाय के पास जाएगा तो उसे भी वही बीमारी हो जाएगी। अब इसकी सावधानियां क्या हैं? सावधानियां ये हैं कि हमारा कोई पशु संक्रमित हो चुका है, उस पशु को अन्य पशुओं से हम अलग रखें। अपने घरों में जहाँ पर पशुशाला है, गौशाला है, वहाँ पर हमें मच्छर मारने वाली दवा का छिड़काव करना चाहिए। मक्खियों के लिए नीम के पत्तों का धुआं करना चाहिए। साफ सफाई रखनी चाहिए। संक्रमित पशु का जूठा आहार, खाया हुआ आहार बचा हुआ या जूठा पानी किसी अन्य गाय भैंस के पास न रखें। ये तो सावधानियां हो गई। अब किसी पशु के आप लगवाना चाहते हैं तो संक्रमित पशु के गॉट पॉक्स वैक्सीन होती है, वो आप लगवा सकते हैं। गॉट पॉक्स पशुओं की जो भी आप दवाई देते हैं, किसी अच्छे चिकित्सक से, डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद दवाई का उपयोग करें। अब हमारे किसी पशु में शुरुआत होती है तो वो टांगों से होती है, टांगों से ऊपर की तरफ होती है, टांगों में इतने बड़े-बड़े फफोले पड़ते हैं और जब तक बॉडी पर हमारे फफोले पड़ गए हैं, दस बीस तीस फफोले, हमें अपने पशु की नज़र रखनी है। फफोले पड़ गए इतने बड़े-बड़े तो हमें क्या करना है, मेबिल करके एक बोलस आती है, मेबिल, जैसे हम लोगों की आती एबिल, उसी प्रकार से पशुओं के लिए आती मेबिल। आपको बड़े पशु को दो बोलस सुबह, दो बोलस शाम को देनी है। कौन सी? मेबिल। और ये प्रक्रिया कितने समय तक चलानी है? तीन दिन तक। तीन दिन तक आप अपनी व्यवस्था को सही कर सकते हैं, किसी अच्छे डॉक्टर को बुला सकते हैं। तब तक आपके पशु में जो प्रक्रिया लंपी के गांठदार त्वचा रोग की, वो बढ़ेगी नहीं, बल्कि वो कम हो जाएगी। और कभी-कभी उम्मीद ऐसी होती है कि मेबिल की बोलस से पूरी तरीक़ा से पशु हमारा स्वस्थ हो जाता है। बुखार की कहीं पर थोड़ी बहुत भी गुंजाइश मालूम पड़ रही है तो उसके लिए हमें पैरासीटामोल की एक बोलस सुबह और एक बोलस शाम को देनी है, आपका बुखार कंट्रोल हो जाएगा। ठीक होने के बाद भूख कम हो गई है तो उसके लिए मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ आप लोगों को, सब लोगों को अन्य वीडियो में बता चुका हूँ, लिव अप की दो बोलस सुबह, दो बोलस शाम को, लिव अप ये आपको तीन दिन खिलानी, आपका पशु जो है बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा।
आज की वीडियो इतनी ही इतनी ही जानकारी। और मेरे किसान भाइयों, मेरे देशवासियों, आपको ये सूचना यदि अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करो। आप लाइक नहीं करते हो बिल्कुल, लाइक करने में आपका कोई खर्च जाता है क्या? और जो भी हमारे भाई नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारी अगली आले आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और फिर मिलते हैं एक नई सूचना के साथ, नई बीमारी के साथ और उसके समाधान के साथ। तब तक के लिए जय राम जी की।